जय हिंद दोस्तों, आप लोगों का इस YouTube चैनल पे एक नए सीरीज में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे भारत के प्रमुख व्यक्तियों के समाधि स्थल के बारे में। तो आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अंत में मैं एक प्रश्न पूछूंगा इसी टॉपिक से, जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक भी कर दीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं समाधि स्थल।
पहला है राजघाट। यह न्यू दिल्ली में स्थित है, जो कि राष्ट्रपिता mhatmagandhi की समाधि स्थल है। अगला है शांतिवन। यह भारत के प्रथम प्रधानमंत्री jwaharlalnehru की समाधि स्थल है, जो कि नई दिल्ली में स्थित है। अगला है विजय घाट। यह भारत के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की समाधि स्थल है। यह भी नई दिल्ली में स्थित है। अगला है शक्ति स्थल। यह भारत के प्रथम महिला प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी की समाधि स्थल है, जो कि नई दिल्ली में स्थित है। अगला है महाप्रयाण घाट। यह बिहार के पटना में स्थित है, जो कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की समाधि स्थल है। अगला है किसान घाट। यह भारत के पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की समाधि स्थल है। यह भी नई दिल्ली में स्थित है। अगला है अभय घाट। यह गुजरात में स्थित है। यह भी भारत के पूर्व प्रधानमंत्री morarjideshai की समाधि स्थल है। अगला है वीरभूमि। यह भारत के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की समाधि स्थल है। अगला है समता स्थल। यह बाबू जगजीवन राम की समाधि स्थल है, जो कि भारत के उप प्रधानमंत्री रह चुके हैं। इन्हीं की बेटी मीरा कुमार है, जो कि लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष हुई थी। अगला है चैत्रा भूमि। यह मुंबई में स्थित है। यह bhimrawambedkar की समाधि स्थल है। अगला है एकता स्थल। यह पूर्व राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह की समाधि स्थल है। अगला है नारायण घाट। यह भारत के प्रथम कार्यवाहक प्रधानमंत्री गुलजारी लाल नंदा की समाधि स्थल है। अगला है कर्मभूमि। यह पूर्व राष्ट्रपति शंकर दयाल शर्मा की समाधि स्थल है। अगला है उदय भूमि। यह भी पूर्व राष्ट्रपति के आर नारायण की समाधि स्थल है। और अगला है जो कि अंतिम भी है, यह स्मृति स्थल। यह पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की समाधि स्थल है।
तो आज हम लोगों ने देखा भारत के प्रमुख व्यक्तियों के समाधि स्थल के बारे में। आशा करता हूँ यह आप लोगों के लिए काफ़ी उपयोगी होगा। और हाँ, आज के लिए आपका एक प्रश्न है, शांतिवन किन महापुरुषों की समाधि स्थल है? इसका क्या सही उत्तर होगा आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तब तक के लिए वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। और अगर आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। मिलेंगे फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।